शादी सीज़न चल रहा है, क्या आप पे भी प्रेशर पड़ रहा है कि आप शादी कर लो? शादी करनी अच्छी बात है, लेकिन सही रीज़न के लिए, गलत रीज़न के लिए शादी मत करो, क्योंकि ये एक लाइफ लॉन्ग फ़ैसला है, शायद आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा फ़ैसला है। तो सोच समझ के सही रीज़न के लिए ये फ़ैसला लो। तो आज मैं आपको बताऊंगी फाइव वर्स्ट Reasons कि आप शादी कर सकते हो। इन पांच बातों के कारण शादी मत करना। सबसे पहले इसलिए शादी मत करो क्योंकि आपके सारे दोस्त आसपास कर रहे हैं शादी, सब लोग कर रहे हैं तो आपका भी मन कर रहा है चलो मैं भी शादी कर लूँ। नहीं, पीयर प्रेशर के कारण या जो आसपास माहौल है उसके कारण शादी नहीं करनी है। इसका कोई फ़ायदा नहीं है। मे बी वो अपनी लाइफ में रेडी हैं शादी के लिए, उनको सही इंसान मिल गया है, लेकिन आपने जल्दबाजी नहीं करनी है। जस्ट because सब लोग कर रहे हैं, आपने जल्दबाजी नहीं करनी है कि आप शादी कर लो किसी से भी, क्योंकि आपको भी अच्छे अच्छे कपड़े पहनने हैं या आप पीछे नहीं रहना चाहते हो लाइफ में, अपनी लाइफ भी उसी टाइमलाइन पे चलाना चाहते हो जो सब लोग चला रहे हैं। पर याद रखो कि उनका टाइमलाइन आपका टाइमलाइन नहीं है। होगी आपकी शादी, पर सही टाइम पे ही करना जब आप सच में उस जिम्मेदारी के लिए तैयार हो। सेकंड रीज़न कि आपको जल्दबाजी में शादी नहीं करनी है क्योंकि आपकी एज हो गई है। I know बहुत बार लोग कहते हैं कि ये एक सर्टन एज है, तब तक आपको शादी कर लेनी चाहिए, एंड ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन ज़माना बदल रहा है। आजकल लोग लेट भी शादी कर रहे हैं। अगर आप अभी फाइनेंशियली या इमोशनली रेडी नहीं हो तो जल्दबाजी मत करो शादी करने में, फ़ायदा नहीं है। शादी एक खेल नहीं है, एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। एंड अगर आप उस जिम्मेदारी को निभाने के लिए तैयार नहीं हो या आपको सही इंसान नहीं मिला है, तो सिर्फ एज, एक नंबर के पीछे आप अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा फैसला मत लो। थर्ड, आपको शादी तब नहीं करनी है जब आपके पास एक ठीक ठाक पार्टनर है या वो आपको इतना अच्छा ट्रीट नहीं करते हैं, बट कहीं ना कहीं आपको लगता है कि इससे अच्छा आपको मिलेगा नहीं। सेटल नहीं करना है। आपने तब शादी करनी है जब आपको ऐसा इंसान मिलता है जो आपको लगता है कि यही है जिसके साथ मैं अपनी ज़िंदगी बिताना चाहता हूँ, यही है वो इंसान जिसके साथ मैं खुश रह सकता हूँ। सेटल नहीं करना है because ये आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा फैसला है। एंड याद रखो कि ये फैसला ऐसा नहीं है कि आज किया कल ख़त्म कर दिया, तोड़ दिया। आपने लाइफ लॉन्ग इस चीज़ को निभाना है, तो वो इंसान ढूंढो जिसके साथ आप खुशी खुशी निभा सकते हो।
जिसके साथ आप निभाना चाहते हो। अगर आप सेटल करोगे ना कि इससे अच्छा शायद मिलेगा नहीं, तो आप हमेशा कहीं ना कहीं रिग्रेट करोगे लाइफ में। फोर्थ रीज़न, आपको शादी इसलिए नहीं करनी है क्योंकि आपको एक ऐसा इंसान चाहिए जो आपका ध्यान रख सके, या तो फाइनेंशियली या आपके you know कपड़े धोने, खाना बनाना, आपको ऐसा इंसान चाहिए। नो, ये आपका जीवन साथी है, ये आपका एटीएम मशीन या आपकी मेड नहीं है। आपको एक पार्टनर चाहिए, ख्याल रखने वाला नहीं। हाँ, पार्टनर्स एक दूसरे का ख्याल रखते हैं, बट that shouldn't be आपका मेन मोटिव, because एक पार्टनर सिर्फ एक मेड या एटीएम मशीन से बहुत ज़्यादा है। एंड फिफ्थ रीज़न, आपको इसलिए शादी नहीं करनी है क्योंकि आपको लगता है कि अब आपके रिलेशनशिप में ये नेक्स्ट स्टेप है। रिलेशनशिप्स एक चेक बॉक्सेस की तरह ये नहीं है कि अब ये चेक बॉक्स कर दिया, ये चेक बॉक्स कर दिया, अब ये चेक। नो, शादी तब करो जब आप दोनों तैयार हो इस जिम्मेदारी के लिए, ना कि ओके अब हो गए हैं छः महीने के हम साथ थे तो अब हमें शादी कर लेनी चाहिए। No, wait till you both are ready and you both are sure कि हाँ इसी इंसान के साथ मुझे पूरी ज़िंदगी बितानी है। अगेन मैं कहूँगी कि शादी करनी बहुत अच्छी बात है। अच्छा है कि आपको एक ऐसा इंसान मिले जो आपका साथी बन सके, जिसके साथ आप पूरी ज़िंदगी बिता सकते हो, जिसके साथ आप हर चीज़ शेयर कर सकते हो। बट जल्दबाजी में गलत रीज़न के लिए शादी नहीं करनी है, because फिर आप ज़िंदगी भर पछताओगे। अभी रिसेंटली मैंने कहीं पढ़ा था कि दुनिया का सबसे बड़ा जेल है एक ऐसा घर जिसमें शांति नहीं है, जिसमें खुशी नहीं है, जिसमें प्यार नहीं है। तो आप ऐसी जेल में पूरी ज़िंदगी नहीं बिताना चाहते हो। शादी तब करो जब आपको एक ऐसा इंसान मिले जिसको मिल के आपको लगे कि हाँ, इस इंसान के साथ मैं एक अच्छी ज़िंदगी बना सकता हूँ। I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो। अपनी सोच कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और ये भी बताइएगा कि आगे किस टॉपिक पे आप वीडियो देखना चाहते हैं। अगर कोई है जिसको फ़ायदा हो सकता है ये वीडियो देख के तो उनको टैग ज़रूर करिएगा या उनके साथ शेयर ज़रूर करिएगा। एंड अभी तक नहीं किया है तो मुझे फॉलो करिए ऐसे डेली वीडियोस के लिए।